Everyone, welcome back to my YouTube channel. और आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं एक बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर discussion, that is how to analyse mock test. मैं आपको बहुत अच्छा one of the best method बता रहा हूँ for your analysis of your mock test. For this is this video is very very important for NEET 2024 25 aspirants and in general any competitive exam की अगर आप तैयारी कर रहे हो, जेईई नीट, आपके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो की फ्रीक्वेंसी भले लेस हो रही है बट मैं डेफिनेटली ट्राई करता हूँ कि मैं आपके लिए वीडियोस अच्छी अच्छी लाता रहूँ। मैं वीक में ट्राई करता रहूँगा कि मैं आपके लिए वीडियोस ज़रूर लाता रहूँ, तो सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना, ठीक है। क्योंकि लास्ट टाइम जब मैंने जो जो वीडियोस में जो जो कराया था सात आठ दस वीडियोस में ऑर्गेनिक में और फिजिकल में, ऐसे उसी में से क्वेश्चंस आए हैं, आप जाके चेक कर सकते हो। तो आप कंटेंट पे भरोसा रखें, क्वालिटी पे भरोसा रखें, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले तो डिस्कस करते हैं भाई importance of mock test, कि mock test देने ही क्यों चाहिए। देखो जैसे यहाँ पे मैंने लिख रहा लिख रखा है वेरी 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 की पावर इन्फिनिटी, मतलब इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि मैं बता ही नहीं सकता कि कितना इंपॉर्टेंट है। अगर आप mock test अगर आप mock test नहीं दे रहे हो तो एक और चीज देख लेना, आपका सिलेक्शन भी नहीं होगा, इसकी गारंटी मैं देता हूँ। आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा ये नहीं बोल रहा, नहीं होगा इसकी गारंटी मैं देता हूँ अगर आप mock test नहीं लगाते हो। एक चीज ध्यान रखना, टेस्ट स्किप जो बच्चा करेगा ना उसका सिलेक्शन भी स्किप होगा। मैं आज ही लिख कर दे सकता हूँ, स्टैम्प पेपर में लिखवा लो मेरे से। क्यों? क्योंकि अगर आपको यही पता नहीं चलेगा कि आप जो पढ़ रहे हो आप उसमें कितने अच्छे से स्कोर कर सकते हो, तो फिर पढ़ने का फायदा क्या है, मुझे बताओ। क्योंकि जो आपको आता है वो तो आप पेपर में भी सही करोगे, आप सोते हुए भी ठीक करोगे, लेकिन सीखना तो वही चीज है ना जो आपको नहीं आता या जो आप गलतियां कर रहे हो उस गलतियों को ही तो अवॉइड करना है। जिस चीज में आप अच्छे हो, जिस चीज आप कर सकते हो, पर वो तो आप कर ही लोगे भाई। उस एग्जाम के माहौल में, उस तीन घंटे के माहौल में आप क्वेश्चंस को कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो। एक होता है सब्जेक्ट आना कि आपको फिजिक्स केमिस्ट्री बायो आती है, आपको मैं क्वेश्चन दे दूं, आप पूरा दिन लगा लो, चौबीस घंटे बहत्तर घंटे क्वेश्चन कर दोगे, फायदा थोड़ी हुआ। आपको तो क्वेश्चन को उस तीन घंटे में करना है, आपको क्वेश्चन उस तीन घंटे में करना है। This is why mock test is important. आप उसी माहौल में पेपर देखते हो कि आप कितना अटेम्प्ट कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो, इसीलिए देना है। क्वेश्चन तो कर ही लोगे यार, दस दिन में कर लोगे, पंद्रह दिन में कर लोगे, टाइम नहीं है ना इतना। उस तीन घंटे बीस मिनट में आप कर पा रहे हो पेपर को या नहीं कर पा रहे हो, this is important. Speed speed और एक्यूरेसी चेक होता है आपका, स्पीड और एक्यूरेसी चेक होता है कि आप स्पीड एक्यूरेसी में काम कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो, कितने क्वेश्चन ठीक कर रहे हो, कितने क्वेश्चन गलत कर रहे हो, कौन से टॉपिक्स वीक हैं, क्योंकि जो आपको आता है वो आपको आता ही है, आप कौन से कॉन्सेप्ट को पकड़ नहीं पा रहे हो उस टाइम में, वो चीज आपको सीखनी है। इसीलिए mock test देना इंपॉर्टेंट है। अब उसको एनालाइज कैसे करें, देखो। अच्छा एक और चीज, अगर आपने माना आपने सुबह सुबह मान लो टेस्ट दे दिया, आप सोचा आप फ्री हो गए, आप अपना पढ़ने बैठ गए, आपने उस टेस्ट को खोल के भी नहीं देखा, तो भाई मेरे मत दो टेस्ट, मत दो। Don't give the test just for the sake of giving it. सिर्फ नाम रखने के लिए कि हाँ टेस्ट दे दिया, एक फॉर्मेलिटी पूरी हो गई। टेस्ट को एक फॉर्मेलिटी छोड़ना सोचना छोड़ दो, वरना अपना सपना भी छोड़ दो, नहीं है, ठीक है। और कोचिंग वाले या कहीं पे भी आप पढ़ते हो तो टेस्ट उनके लिए नहीं हो रहा है, टेस्ट आपके लिए हो रहा है, ठीक है। अब देखो एनालाइज कैसे करना है भाई। अगर तुम्हारा एनालाइज करने में एक दो घंटा या उससे ऊपर भी जा रहा है ना, वर्थ इट है वो, क्योंकि अगर एनालाइज नहीं करोगे तो आप वही सेम गलती अगले टेस्ट में रिपीट करोगे और मेरे से लिखवा के ले लो, वही गलती आप नीट के पेपर में करोगे, है ना। याद रखना, आप, आप सौ न्यू मिस्टेक्स कर लो, चलेगा, बिल्कुल चलेगा, बट एक मिस्टेक को रिपीट मत करो, एक मिस्टेक को रिपीट मत करो, रिपीट बिल्कुल मत करो। ये चीज ध्यान रखनी है, यही रिपीटिशन ना हो मिस्टेक्स की, इसीलिए बोला जाता है कि आप अपने टेस्ट को एनालाइज जरूर करो। अब टेस्ट को एनालाइज करना कैसे है? आपने टेस्ट दिया, आप टेस्ट का अपना सॉल्यूशन या पेपर या लेके बैठे, आपके पास आंसर किया वगैरह आ गई, जबकि नहीं भी आई तो आपको मिल जाएगी कहीं ना कहीं से, ठीक है। आप मिलाना स्टार्ट करो, आप अपनी एक मिस्टेक नोटबुक बनाओगे, mistake notebook. This is very very important, this is very very important. Mistake notebook बोल लूं या फिर मैं इसको एरर नोटबुक बोल लूं, एरर नोटबुक बोल लूं, this is very very important. आप पूछोगे आप मेरे से कि सर ये एरर नोटबुक होता क्या है, ये एरर नोटबुक होता क्या है। अब देखो भाई, ये एरर नोटबुक क्या होता है, ये एरर नोटबुक कुछ इस तरीके से होता है, ये एरर नोटबुक कुछ इस तरीके से होता है कि, कि आपने टेस्ट दिया, आपने कॉपी खोली और आपने लिखना स्टार्ट किया भैया कि आपके क्वेश्चन जो मान लो गलत हुए, रॉन्ग हुए, तो क्वेश्चन कौन से रॉन्ग हुए, आप उस कॉपी में डेट डालोगे सबसे पहले, टेस्ट का नम-, टेस्ट का नेम या नंबर डालोगे जो भी है, ठीक है। आप डालोगे रॉन्ग क्वेश्चंस, जो क्वेश्चंस रॉन्ग हुए थे आपके, है ना। आप उसमें लिखोगे कि मान लो क्वेश्चन नंबर था, आप लिखोगे कि आपने मिस्टेक क्या करी, लिखना है कि कंसेप्चुअली गलती हुई थी या कैलकुलेशन में गलती हुई थी या टाइम के चक्कर में सिली मिस्टेक हुई थी, कंसेप्ट में प्रॉब्लम थी या सिली मिस्टेक थी या कैलकुलेशन था कुछ एरर, जो भी गलती है उसको विद पूरी ऑनेस्टी लिखोगे। क्यों बताऊंगा अभी। लिखा। अब अगर कॉन्सेप्ट में गलती थी तो भैया रियल कॉन्सेप्ट क्या था, रियल कॉन्सेप्ट क्या था, एक्चुअल सॉल्यूशन क्या था, उसको लिखो, उसको भी राइट डाउन, उसको भी राइट डाउन, उसको भी लिखो ताकि आप दोबारा वो चीज गलती ना करो।
ये हुआ आपका रॉन्ग चीजों का, ठीक है, ये हुआ आपका रॉन्ग चीजों का। नेक्स्ट चीज, नेक्स्ट चीज आप, आप जाके नजर मारो एक बार पेपर में कि जो आपके क्वेश्चंस करेक्ट हुए हैं, आप एक बार चेक करो कि जो क्वेश्चंस करेक्ट हुए हैं वो क्या गेस वर्क था या फिर रियल में करेक्ट थे। अगर रियल में करेक्ट थे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर गेस वर्क था तो आप उसका रियल कॉन्सेप्ट लिखेंगे, आप उसका रियल कॉन्सेप्ट लिखेंगे और रियल सॉल्यूशन भी उस कॉपी में लिखेंगे, और आखिरी में लिख देंगे number of questions correct, number of questions incorrect, correct incorrect. आप ट्राई करेंगे। आप अब, अब, अब आपको क्या करना है, अगला टेस्ट देना है, नेक्स्ट टेस्ट। आप नेक्स्ट टेस्ट से पहले ये कॉपी को रिवाइज करेंगे कि आपने क्या-क्या गलतियां करी थी, क्योंकि अगर हो सकता है कि कोई सिली मिस्टेक हो, कोई कैलकुलेशन मिस्टेक हो। कई बार बच्चे टू की पावर थ्री को सिक्स लिख देते हैं, है ना। तो अगर आपने ऐसी गलती भी करी तो उस पर मेंशन करो ताकि आप अगले टेस्ट से पहले रिवाइज करोगे कि मैं ऐसी गलती करता हूं तो मुझे ऐसी गलती नहीं करनी है। समझे बात को, क्लियर हुई चीज, रिवाइज करोगे। तो ऐसा आपको हर टेस्ट के लिए करना है। अब अपने फुल लेंथ टेस्ट से पहले और नीट एग्जाम से पहले, नीट एग्जाम से पहले, before NEET exam you will revise this error notebook, revise this error notebook. और आपको विद टाइम कोशिश करना है कि ये जो करेक्ट इनकरेक्ट की संख्या है उसमें इनकरेक्ट वाला कम हो और करेक्ट वाला बढ़ जाए, यह आपका मोटिव है। और जो ये गलतियां आप लिख रहे हो ये गलतियां विद टेस्ट रिपीट ना हो, भले इसमें कोई नया आ जाए। अगर कोई नया आ जाएगा तो इन दी एंड आपके पास एक कलेक्शन ऑफ मिस्टेक्स है जो आप रिवाइज करके जाओगे कि आपको ये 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 सारी गलतियां पेपर में नहीं करनी है। अगर आप केवल गलत क्वेश्चन को एनालाइज करते हो तो हो सकता है कि आपने किसी क्वेश्चन में तुक्का मारा हो, आपने सिर्फ ऑप्शन एलिमिनेट किया हो, आपको क्वेश्चन नहीं आता होगा। तो अब जो क्वेश्चन ठीक भी कर रहे हो ना तो वो भी देख लो भैया कि तुक्का लगा है या फिर सच में आता था। अगर सच में आता था तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर तुक्का मारा है या ऑप्शन एलिमिनेट किया है तो उसका रियल एक्सप्लेनेशन लिखो, क्योंकि क्वेश्चन कब घुमा फिरा के कैसे पूछ ले आपको नहीं पता। तो अगर आप ऐसे नहीं करते हो एनालाइज तो दिक्कत हो जाएगी, और अगर ऐसे एनालाइज करते हो तो मैं बोल रहा हूँ हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट आपका Improvement होगा, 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 हंड्रेड परसेंट। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned with the channel. Thank you so much.